माववादियों से कथित संभन के मामले में बंबई उच्छन्याले ने बरी किये गए दिल्ले विश्व विद्याले के पूर्व प्रोफेसर जियन साई बाबा को गुरवार को नापूर के इंडिया कारागार से रिहा कर दिया गया अदालत ने साई बाबा को मगलवार को बरी किया था उन्हें कथित माववादी संभन मामले में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गए थी जिसके बाद उन्होंने आज पटरकारों से संवासा था इससमें जियन साई बाबा ने उनके नया यात्रा में सहयों की सभी अधिवक्ताव का धन्यवाद किया जा उन्होंने बत स्वादू पिंटविकार आदी गंबिर बिमारियों और स्वास्त समस्याओं की चपट में आ चुकी हैं मरहाल ग्यात हो कि माराश्य के गर्चे रोली जिले की एक अधिनस्त अदालत के दोशी ठेराए जाने के बाद साई बाद 2017 से या जेल में बंद थे इससे पहरे बाद 2014 से 2016 तक इस जेल में थी और बाद में उन्हें जमानत मिल गई थी शारीर अर्शम तक के कारण वीलचेर का इस्तिमार करने वाले साई बाद नी जेल से बाहर आने के बाद समवाद दाताओं से कहां कि मेरा स्वास्त बहुत खराब हैं मैं बात नहीं कर सकता मझे पहले इलाज कर रहा और उसके बाद ही मैं बात करपाऊंगा लेकिन आज उन्होंने अपने दस सारों की अनुपव और न्याय पाने के संकश को बया किया जा उन्होंने विशेश रूप से बचाव पक्ष के वकेल सुबोध धर्मादिकाली का धन्यवाद किया जा उन्होंने बताया कि कई शारीरिक व्याती साथी साथ कटनाईों के पेच उन्होंने उनका केस लड़ा है। इस वक्त बोलते वें उन्होंने नाकपूर मुंबई सभी वकिलों का धन्यवात किया जा उन्होंने खुला सा किया कि मैं शिक्षक था लेकिन इस मामले ने मुझे समाज और मेरे पेशे से दूर कर दिया। ये खेट भी उन्होंने जाहिर किया है। साथी साथ उन्होंने आदिवासी संकश के कुछ शनों को भी बया किया। पिर भी जो आप लोगों की उच्छुकता थी और हमारा भी करताव्यों था कि आप तक उनकी बात आपके माध्यम से जाए जनता तर्शुकता थी। इस दूसर बंप्र आप क्याओ इस दूसरा कि करते कुछ उन्होंने जाहिर किया थी। अप्राइश भारतवास मानीश टेंप्री के पुरूट झाल